Welcome to my new video. मेरा नाम है Janhavi और मैं यूएसए में अपना मास्टर्स कंप्लीट कर रही हूँ। तो जो भी स्टूडेंट Cleveland State University में एडमिशन करते हैं, 90% स्टूडेंट्स के दो मेन क्वेश्चन होते हैं कि cleveland सेफ़ है या नहीं है, और सेकंड क्वेश्चन ये होता है कि ऑफ़र लेटर मिलने के बाद आपको डिपॉजिट मनी पे करने हैं या नहीं, या फिर ये एक फ्रॉड है। आज हम इन दो मेन क्वेश्चन के आंसर देखते हैं, तो वीडियो के एंड तक बने रहिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं बनाते रहती हूँ। तो अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि जो कि मैक्सिमम लोगों का क्वेश्चन होता है कि cleveland सेफ़ है या नहीं है। तो ये सब कुछ मैं मेरे एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पर अभी तक दो साल पढ़ाई की है, यहाँ पर मैं cleveland में दो साल रही हूँ, तो मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा वो मैं आज के आज आपके साथ शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर ऐसा बहुत ज़्यादा अनसेफ तो कभी फील नहीं हुआ है। कुछ कुछ चीज़ें होती है जो कि यूएस में बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और वो हम अपने होम कंट्री में नहीं देखते हैं, जैसे कि यहाँ पर गन कल्चर। तो यहाँ पर लोगों के पास गन होती है, तो ये सिर्फ cleveland में ही नहीं, हर जगह पे लो हर जगह पे गन लोग रख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर वो लीगल है। मैं मेरे सेफ्टी के लिए क्या करती हूँ कि मैं कभी भी रात को बाहर नहीं जाती। मुझे अभी तक तो कुछ ऐसा प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिला है, और अगर मुझे कहीं रात को बाहर जाना ही होगा तो मेरे साथ कोई ना कोई फ्रेंड होता है। तो ऐसा होता है कि अगर आपके आप लोगों के साथ हो तो उतना यहाँ पर अनसेफ नहीं होता है। ऐसे हम स्पेसिफिकली Cleveland State University की बात करें तो यहाँ पर सीएसयू की पुलिस जो है 24 आवर आपके लिए अवेलेबल होती है। आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो आप उनको फ़ोन कर सकते हो, वो आपको एक मिनट के अंदर, दो मिनट के अंदर आप आप जहाँ पर भी हो, जिस सिचुएशन में हो वहाँ पर पहुँच जाते हैं। सेकंड बात तो ये है कि अगर आपको कॉलेज में जाना आना है तो यहाँ पर सिक्योरिटी की गाड़ी यानी कि एस्कॉर्ट भी होती है, तो आपको सेफली घर पहुँचा देते हैं और कभी घर पे भी ला के देते हैं। जैसे कि मुझे एग्ज़ाम के टाइम पे एक एक दो दो बजे तक हम ग्रुप में पढ़ाई करते थे, तो फिर मुझे रात को अकेले आने में थोड़ा डर लगता था, तो यहाँ पर मैं सिक्योरिटी वालों को फ़ोन करती थी, वो मुझे वहाँ से सेफली पिकअप करने आते थे एकदम डोर के सामने, अपार्टमेंट के डोर के सामने, और मुझे सेफली मैं जहाँ पर रहती हूँ वहाँ पर पहुँचा के भी देते हैं। तो ऐसा तो सेफ्टी का कुछ इशू नहीं है, पर वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप बाहर अकेले जा रहे हो रात के टाइम पे तो सेफ्टी का इशू हो सकता है। अभी हम सेकंड क्वेश्चन का आंसर देखते हैं कि अगर आपको ऑफ़र लेटर मिल गया है तो आपको डिपॉजिट मनी पे करना पड़ता है या नहीं, या फिर ये फ्रॉड है या सही है। तो इसके दो केसेस होते हैं। अगर आपने यूनिवर्सिटी में डायरेक्ट अप्लाई किया है, खुद से अप्लाई किया है, तो आपको डिपॉजिट पे करने की ज़रूरत नहीं है। आपने किसी कंसल्टेंसी के थ्रू या फिर कॉलेज में अप्लाई करते टाइम ग्लोबल के थ्रू अप्लाई किया है तो फिर आपको कुछ अमाउंट डिपॉजिट पे करनी होती है, तो वो हर सेमेस्टर चेंज होते रहती है। मेरे टाइम पे वो टू थाउजेंड डॉलर थी और अभी वो बढ़ के फोर थाउजेंड डॉलर हो गई है या फिर अभी बढ़ भी सकती है। कॉलेज की वेबसाइट में जाके या फिर ग्लोबल के वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो। तो ये बिल्कुल भी फ्रॉड नहीं है और ये पैसे जो होते हैं या फिर आपने जो भी डिपॉजिट पे किया है वो आपके फ़ीस में या फिर हेल्थ इंश्योरेंस में कहीं ना कहीं कवर हो जाते हैं, आपके वो वेस्ट नहीं होते। तो ये डिपॉजिट मनी जो होता है वो आपको रिटर्न मिलता है या नहीं, तो कुछ केसेस में ये मनी जो होता है रिफंड हो जाता है। अगर आपका वीज़ा रिजेक्ट हुआ है और आपको अभी Cleveland State University में आना ही नहीं है तो वो आपको आपका डिपॉजिट मनी वापस दे देते हैं। सेकेंड बात ये है कि अगर आप यहाँ पर आ गए हो, आपने Cleveland State University में एडमिशन ली है, आपको वीज़ा अप्रूव हो गया है, पर अगर आपको अपने अपना कॉलेज यहाँ पर आने के बाद चेंज करना हो और आपने अगर वो चेंज किया तो उस कंडीशन में आपको वो डिपॉजिट मनी नहीं मिलते हैं। तो होप सो जो भी दो मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Cleveland State University के बारे में, उन क्वेश्चन का मैंने प्रॉपर आंसर दिया हो, आपके डाउट क्लियर किए हो। आपको अगर कुछ भी डाउट हो Cleveland State University के बारे में, स्टडी अब्रॉड के बारे में, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो या फिर Instagram में डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हो। बस आज के वीडियो के लिए इतना, मिलते हैं जल्दी नए वीडियो में। Thank you so much for watching. तो हो गया मेरे फाइनली वीडियो कंप्लीट। आप मुझे कमेंट करके बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आपको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है कि कमेंट क्या करना है तो आप एक थम्स अप दे दीजिए, बस मुझे अच्छा लगता है।